हिंदी कविता को एक नई पहचान देने वाले कवी का नाम है आलोक धन्वा लीग से हटकर नई धंकी कविताइं लिखने वाले कवी का नाम है आलोक धन्वा तो चलिए इन ही आलोक धन्वा का जीवन परिचय आज करते हैं सबसे पहले जानते हैं आलोक धन्वा के व्यक्तित्व के बारे में आलोक धन्वा का जन्म दो जुलाई 1948 को बिहार के मुंगेर जन्पद में हुआ था इन्होंने कम उम्र में ही गिनी चुनी कविताओं से अपार लोक प्रियता प्राप्त कर ली थी मतलब इन्होंने थोड़ी सी उम्र में ही कुछ कविताओं लिखी और उन गिनी चुनी कविताओं से ही ये सहित्य जगत में प्रसिद हो गई इन्होंने कभी थोक के भाव में लेखन नहीं किया मतलब संख्या में अधिक कविताएं नहीं लिखी सामाजिक कार्यकर्ता के रूप में ये अधिक प्रसिद्ध है मतलब कविता लेखन के साथ साहित समाजिक कार्यकरता के रूप में बहुत ज्यादा प्रसिद्ध हैं समाज से जुड़े हुए हैं समाज की भलाई के लिए योगदान देते हैं अब जानते हैं इनकी रचनाओं के बारे में इन्हों ने अब तक केवल एक कावे संग्रह लिखा है कावे संग्रह का मतलब होता है कविताओं का संग्रह तो इनके कावे संग्रह का नाम है दुनिया रोज बनती है और ये प्रकाशित हुआ था 1978 स्वी में इनकी कुछ प्रमुख कविताएं हैं जो इस कावय संग्रह में हैं वो बहुत प्रसिद हुई हैं उन्हीं में से एक कविता पतंग हमारे पठे क्रम में भी है जो हमने पहले पढ़ी थी तो देखते हैं इनकी प्रमुख कविताएं हैं जनता का आदमी, भागी हुई लड़कि ब्रूनो की बेटियां, गोली दागो पोस्टर, कपड़े के जूते और पतंग अब देखते हैं कि इन्होंने जितना साहित्य लिखा है उसकी विशेष्टा क्या है सबसे पहले विशेष्टा है सामाजिक चेतना इनकी कविताओं में सामाजिक चेतना का स्वर प्रमुक है ये सामाजिक कार्य करता के रूप में कार्य करते ही है तो सामाज को जगाने का काम भी अपनी कविताओं से करते है और दूसरी विशेष्टा है शोशितों के प्रति सहानुभूती इनकी कविताओं में देखी जा सकती है शोसित कोई भी हो, चाहे वो स्त्री हो, चाहे वो मजदूर हो चाहे वो फिर किसी जाती का मनुश्य हो, कोई भी हो जो भी शोसित हो, उसके लिए इनकी कविताओं में सहानुभूती मिलती है तीसरी विशेस्ता है राजनेतिक बुराईयों पर करारे व्यंग इन्होंने अपनी कविताओं के माध्यम से राजनीतिक एक शेत्र में फैली हुई बुराईयों पर करारे व्यंग किये हैं चोथी विशेस्ता है इश्वर की अपेक्षा मानवता पर अधिक विश्वास नहीं रखते बलके मानव और मानवता को प्रमुखता देते हैं आप जानते हैं इनकी भाषा की खास बात क्या है सबसे पहले विशेष्टा ये है कि उन्होंने अपनी कविताएं सरल और सरस हिंदी भाषा में लिखी हैं इनकी भाषा की दूसरी विशेष्टा है मुहावरों में नयापन इन्होंने जो मुहावरे अपनी कविताओं में प्रयोग किये हैं वो बिलकुल नए हैं घिसे पिटे मुहावरे इन्होंने प्रयोग नहीं किये हैं इनकी भाषा की तीसरी विशेस्ता है नवीन प्रतीकों और नवीन बिम्बों का प्रियोग हमने कवीता में देखा भी था सूरज की आखों जैसा लाल सवेरा चमकीले इशारे इस तरह की कितने सुंदर सुंदर बिल्कुल नवी प्रतीक और विम्ब अपनी कवीता में इन्हों ने प्रियोग किये हैं जो किसी अन्य कवी की कवीताओं में नहीं पाए जाते इनकी भाषा सेली की अंतिम विशेस्ता है मुक्त चंद में लेखन इन्हों ने अपनी भाषा को चंदों के बंधन में नहीं बंधने दिया, मुक्त चंद में अतुकांत लेखन इन्हों ने किया है